कैसे हो आप सब? एक्चुअली मेरे टाइम से कोई भी ब्लॉग नहीं आ पा रहे हैं, आप भी जानते हो। मतलब मेरी जो डेली रूटीन है ना, वो मैं आपके साथ शेयर नहीं कर पा रही हूँ, क्योंकि ना हमारे घर का शिफ्टिंग का काम चल रहा है और बहुत बिज़ी हैं, कोई पैकिंग में कर रहा है। हमें अगले चार दिन के अंदर अंदर उस घर को खाली करना है और इसीलिए मैं, मम्मी और विहान आए थे दूसरे घर में। सोचा थोड़ा साफ़ सफाई कर लेते हैं, क्योंकि घर में झाड़ू भी नहीं लगा अभी दूसरे घर में। और हमारा जो पहला वाला घर है ना, उसकी अभी सामान की कुछ भी पैकिंग नहीं हुई है, बस थोड़ी बहुत पैकिंग करी है तो बहुत मुश्किल है। अभी आप खुद सोचो ना, बेड कितने भारी होते हैं, उनको वहाँ से निकालना, इतना भारी सामान, दीवान, वो कैसे निकलेगा और कैसे इस घर में वापस शिफ्ट होएँगे हम। तो ना बहुत सी दिक्कतें हैं जिनका सामना करना पड़ता है, जैसे कि अभी प्लम्बर का काम करवाना है, यहाँ पे पानी ही नहीं आ रहा है। अभी पता चला है इस घर में पानी की लीकेज की दिक्कत है, आधे घंटे में ना पूरी टंकी खाली हो जाती है। तो जो हम उसे नीचे रहते हैं ना, उन्होंने हमें बताया, बोलते पहले प्लम्बर का काम करवा लो फिर यहाँ शिफ्ट होना। तो देखिए कितनी सारी दिक्कतें आती हैं। और फिर अब विहान बाबू मैं झाड़ू लगा रही थी तो बार बार जैसे जहाँ मैं झाड़ू लगा रही, फिर ये ना कि वो मिट्टी उड़ रही थी और ये विहान बाबू बार बार बीच में आके अपने कपड़े और गंदे कर रहा था। तो कई बार कोशिश करी कि ये साइड में चुपचाप <laughs> बैठ जाए, पर छोटे बच्चे टिकते कहाँ हैं, और जब बाहर का दरवाज़ा दिख रहा हो तब तो बिल्कुल भी नहीं। अब जैसे ये गुडड़ियाँ चलने लगा है ना, तो एकदम से भागता है, मतलब आप सारे दरवाजे ना बंद करके रखने पड़ते हैं। तो आप यहाँ पे भी देख लीजिए, मतलब मुझे झाड़ू नहीं लगाने दे रहा था, तो मैंने सोचा चलो मैं इसको ना फिर गोदी में लेकर ही ना अपना पूरा झाड़ू फिनिश कर लेती हूँ। और ये कपड़े मैं कल लेकर आई थी, मार्केट गई थी और शॉपिंग करी थी थोड़ी सी मैंने, और मैंने इसकी जो वीडियो है दूसरे चैनल पे डाल दी है, मतलब आप देख लीजिएगा अगर आपको देखना हो तो मैंने कौन सी दुकान से क्या-क्या चीज़ें खरीदी। बाकी आपको तो कैसे पता चलेगा, आप हिसार में थोड़ी रहते हो जो यहाँ के <laughs> शॉपिंग कर लोगे, है ना जी। तो बस अब ना नए घर में काफ़ी दिक्कतें यार, मतलब पता है क्या होता है, हम ना पुराने घर से अटैच हो जाते हैं, है ना। मैं ना अब उस घर को इतना मिस कर रही हूँ, मतलब अजीब सा ना अभी माइंड की, मेरे दिमाग की सिचुएशन बहुत अलग सी हो रखी है। मतलब एक आप पुराना अपना घर जहाँ पे आप पिछले नौ दस महीने से रह रहे हो, उसको छोड़ के आपको किसी और नए घर में शिफ्ट होना हो, तो मतलब आप कहते हैं ना कि ईंटों से भी प्यार हो जाता है, दीवारों से भी लगाव हो जाता है, वही चीज़ मेरे साथ हो रही है अब। मतलब ऐसे लग रहा है कि देखो ना, वो घर भी छोड़ना पड़ेगा, अब यहाँ पे आ जाएंगे, अब यहाँ पे दूर मतलब नए सिरे से ज़िंदगी शुरू करनी है अब हमें। वैसे तो जहाँ पे हमने पहले घर ले रखा था ना, उससे ज़्यादा दूर नहीं हम शिफ्ट हो रहे हैं, नज़दीक ही है। बाकी मैं तो पापा जी से इस बारे में काफ़ी नाराज़ भी हुई थी। मैंने ना पापा जी को बोला था कि पापा जी आप शहर में ले लो मकान, वहाँ ना सस्ते भी मिलते हैं और छोटा ले लो बेशक, पर ना ऐसी जगह ले लो जहाँ से आना जाने में दिक्कत ना हो। यहाँ से ना दिक्कत बहुत ज़्यादा है। मतलब ये एरिया तो आपने देखा हुआ है, अच्छा है, ये नहीं कहती बेकार है, पर ये ना मार्केट एरिया से बहुत दूर है। अगर मान लो मैं जल्दी जल्दी बोल रही हूँ ना, चलो मैं थोड़ा आराम से बात करती हूँ। मैं ये कह रही थी कि ना अगर मैं यहाँ से इस घर से अगर हमें बाहर निकलना हो और ना मार्केट जाना हो तो मैं अकेली नहीं जा सकती। यहाँ से कम से कम पता नहीं दस पंद्रह किलोमीटर का तो होगा रास्ता, बहुत ज़्यादा दूर है। तो सब कहते हैं कि मार्केट एरिया में लेना चाहिए। तो बस पापा जी और मानते नहीं और मैं तो पापा जी को बोला था कि आप इतना महँगा घर मत लो, ये वाला जो घर है ना जो हमने अब लिया है, ये बहुत कॉस्टली है। मतलब जहाँ हम पहले रहते थे ना, उस मकान का रेंट जो था उससे ढाई हज़ार रुपये फालतू रेंट है और दिखने में वैसा ही है घर। तो मैंने तो बोला था पापा जी से कि ना इतना महँगा भी है और <laughs> पैसे भी मतलब देखो ना कितने ज़्यादा जाएँगे। मतलब वैसे तो आप जानते हो अब तो रेंट किराया बहुत महँगा हो रहा है। अब आप खुद सोच के देखिए, ये बेवकूफ़ी नहीं है तो और क्या है। मतलब दस हज़ार रुपये किराया भर रहे हैं, उससे बढ़िया दस हज़ार रुपये किश्त ना जाए घर की। मतलब घर की किश्त चली जाए, थोड़ा सा लोन वोन करके अपना खुद का ही देख लें तो वो चीज़ ज़्यादा अच्छी है ना। पर बस पापा जी और को चलो कोई बात नहीं, उनको, उनका कुछ और मतलब फ्यूचर प्लान होगा। सोच रहे हैं, देखते हैं कहाँ लेंगे, कहाँ नहीं, आने वाले टाइम में लेते हैं कहीं मकान तो। बाकी हमने तो पता है इतने साल हो गए हैं मतलब पापा जी की रिटायरमेंट से ही लगा लो, पिछले पाँच छः साल हो गए होंगे, नहीं छः से ज़्यादा ही, दो हज़ार ग्यारह से ही लगा लो। हाँ दस साल से हम किराए पे रह रहे हैं और किराया देख लो हम भर रहे हैं तो हमने कितना किराया भरा होगा, आप खुद सोचिए, है ना। काफ़ी किराया किराया ही चला गया होगा हमारा तो। मतलब अगर किराए की पैसे अगर जमा हो जाते हैं ना और थोड़े और ऊपर लगा लेते तो हमारा तो खुद का ही घर बन जाता। तो चलो कोई बात नहीं, जब बनना होगा बन जाएगा, है ना। कुछ हैं चीज़ें हैं, सपने हैं, देखो टाइम के साथ कब पूरे होते हैं ना। तो ठीक है, मैं भी अब लाइफ में आगे बढ़ रही हूँ कुछ चीज़ें पर, लेकिन एक बार ना अभी मुझे कुछ दिन लगेंगे। आप कहोगे ना <laughs> कि अब आप कहते हो तो बस अभी एक बार जब तक ये घर सेटल हो जाएगा ना ढंग से, सामान वगैरह सारा फर्नीचर सेट हो जाएगा, उसके बाद हमारी लाइफ ढंग से शुरू होगी। अभी तो आप देखोगे ना, हम मैं आपको पहले वाला अपना जो घर जहाँ हम रहते थे ना वो दिखाऊंगी ना, मतलब एक एक चीज़ ज़मीन पे पड़ी है, एक एक चीज़। मतलब आपको कुछ पहनना हो तो वो भी नहीं मिलेगा, कपड़े भी ऐसे बिखरे पड़े हैं, सारा सामान, क्योंकि सारा सामान अब पैक करके यहाँ पे शिफ्ट करना है। ऊपर से मतलब आपको क्या बताऊँ मैं, अब स, अब समझ ही नहीं आ रहा कि उस घर को कैसे सेट करें। मतलब जिन्होंने ना कभी ऐसे किया हो, मतलब क्या कहते हैं उसको, शिफ्टिंग की हो, वो तो समझ सकते हैं ना कि कितना मुश्किल हो जाता है ऐसे एक जगह से दूसरी जगह पर अपनी लाइफ को फिर से शुरू करना।
ये तो है। और यहाँ पे ना मैं किचन का ऊपर का भी कॉर्नर कर रही थी और आप सबने कहा था ना इस बार देखो किचन हमारी अब बिखरी हुई नहीं दिखेगी, क्योंकि सब कुछ ना ये कैबिन्स में आ जाएगा। तो ऊपर जैसे स्लैब है ना, यहाँ पे सिर्फ गैस सिलेंडर भी आ जाएगा, तो सही सेट सेटिंग तो बढ़िया हो जाएगी ना घर की। तो <laughs> जी बस अपने बच्चे को गोदी में लेके ऐसे घूम रही हूँ जैसे एक टाइम पे महारानी लक्ष्मीबाई घूमी थी ना अपने बच्चे को लेके, है ना जी। मतलब <laughs> मतलब ऐसे नहीं मत आप कहना, बस वैसे ही कह रही हूँ, मतलब काम करते हुए ना क्या करें, छोटा बच्चा हो गया। फिर बाद में तो मैंने मम्मी को कह दिया था आप लेके बैठ जाओ बच्चा, मैं काम कर लूँगी। फिर पापा जी भी अभी ना घर पे थे, पर वो थोड़ी तबीयत उनकी ख़राब हो रखी थी, आज उनकी वीडियो भी नहीं गई होगी। बस ऐसे ही चलता है, लाइफ है, कुछ ना कुछ करके एक एक दिन करके ज़िंदगी पीछे चली जाती है। अब सोचते हैं हमने अट्ठाईस साल निकाल दिए, ऐसे ही और टाइम निकल जाएगा, है ना। घर के कामों में लगे हुए हैं, यहाँ पे आए हुए हैं सफाइयों में। अभी पूरा झाड़ू पोछा लगाना है और अलमारी वगैरह भी सेट करेंगे सारी। तो बस मैं <laughs> बस इतना ही वीडियो का क्लिप लिया है मैंने, बाकी सारा काम अब हम कर रहे हैं। मम्मी के साथ आई हुई हूँ मैं, तो लगते हैं करते हैं काम, ठीक है ना। इस घर को सजाना है तो थोड़ा बिज़ी हूँ इसलिए ब्लॉग नहीं डाल पा रही हूँ टाइम पे। तो अपना ध्यान रखिए और मेरी वीडियो अगर अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए मैं अपना काम कर लेती हूँ, ठीक है ना जी। चलिए बाय बाय, टेक केयर।